मुस्मिल्य रख्मान रहीम, असलाम अलेकूम नाजरी, प्रोग्रेम इसलाम और इंसान के साथ मैं हूँ आप तमीजमान प्यास्थान, आज इस वजू पर हम बात करेंगे वह इसलाम और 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 इसलाम तेंक्यू वेरी मस्च पर जाएनेगर आप सब को भी बहुत शुक्या है अलामसब जब हम बात करते हैं एदे मिलाद नबी की हम सुनते आए हैं दो एदें एक एदुल पित्र और एक एदुल अज़ा ये एदे मिलाद नबी हम इसे क्यों कहते हैं और इसका क्यात सबूर है इस दाब में लफ़ आईल लोगत अरब से है और आईल का माना किसी चीज़ का बार बार लोट के आना बार बार पलट के आना यानि वो तहवार जिसमें खुशी या गमी का इजहार होता हो उस तहवार को आईल कहते हैं जब अरबी लोगत के हवाले से आईल का माना ये ठहरा कि कोई खुशी का तहवार जो इनसानी जिन्दगी में एक बार नहीं मतादित बार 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 आए उसको आईल कहते हैं आपने कहा कि हम सुनते हैं कि आईल दो हैं आईल फितर और आईल अजहा मैं आपके इल्म के लिए बात कहना चाहता हूँ कि कुरान पाक ने इन दोनों को ईद नहीं कहा अच्छा इसलामी तहवार कहा है अहादिश मुबारका में इन तहवारों को ईद के लफ़ के साथ ताबीर किया गया गोया रब आलमीन ने हमें ये दो तहवार दिये लिकिन जब ये दो तहवार दिये तो ईद का लफ इस्टेमाल नहीं फरमाया कुरान पाक में अल्लह रब आलमीन ने ईद का लफ इस्टेमाल फरमाया है और वो किस मकसद के लिए कि जब हजरत इसलाम की हवारियों ने कहा कि आप दुआ करें कि आस्मान से दस्तर खान उत्रे जिस पर खाने हों हम उसे उतर तौवत देखें और इसे आपका मुज़ा समझें और अल्लह ताला की तरफ से एक निशानी समझें ताके हमारे एमान में इजाफे का और लोगों के एमान का बाइस और सबब बने और उन्हें ने कहा कि जिस दिन वो दस्तर खान उतरेगा हम उस दिन को ईद बनाएंगे वो हमारे लिए ईद होगा हमारे पहलों के लिए भी और हमारे बाद में आने वालों के लिए भी ईद होगा और उनोंने के द्वा करें कि ल्लाँ आड़ा हमें रिस्क दे इसलिए कि ल्ला जो है सबसे बेठर रिस्क देने वास है गोया कुरान ई पाक ने जो ईड कलर ती थिस्ते इमल किया वो दस्तरखान के उतरने के दिन कहा कि इस तरह हज़रते ईसारे सलाम के सामने उनके हवारियों ने कहा ता कि दौा मांगे गोया इड कुराणी नक्ता नजर से वो दिन और वो तहवार होता है कौमों के लिए कि जिस दिन और जिस तहवार में अल्लह ताला उन्हें कोई गैर ममूली खुशी अता फर्माए अल्लह ताला उन्हें को गैर ममूली सादत अता फर्माए और यकीन जब दस्तरखान के उतरने को दस्तरखान के उतरने के दिन को ईड कुरान बयान कर रहा है तो फिर अल्लह की कोई रहमत भी जिस दिन उतरेगी उस दिन को यौम ईड कहा जा सकता है और ये एक हकीकत है कि नभी अपाक सुल्ला लगारी सल्लम की जात गिरामी अल्लह ताला की तमाम निम्तों का नुक्ते मरकज है अब देखिए अल्लह ताला ने इनसान को बहुत सारी निम्ते दिये आंक निम्त है अगर इसकी एहमियत पूछनी है तो किसी नाभी ना से पूछिए सुबान और उसमें कुवत तकल्म निम्त है अगर इसकी कदर पूछनी है तो किसी गुंगे से पूछिए पाउं निम्त है और उसमें चलने की ताकत निम्त है अगर इसकी कदर जुरूरत पूछनी है तो किसी माज़ूर से पूछी है ति अग्रिजा अनुद आर्दा रोलामीन ने एक इंसान को अलाद के नियमा दी सिहत के नियमा दी इजळत के नियमा दी कुछ दिया तो अन नियमतों पर इहसान नहीं जताया क्योंकि अल्ला के नभे उ just-it के नियमतों एह मारें अधूरे नियमतों के अहमियत ही नहीं है लेकिन हम gegen कुरान को जब देखते हैं तो गरान पाक में हमें एक आयत मिलती है कि जिसमें अल्ला ताला ने मुमिनों पर इसान जताया है और इहसान जताते हुए फर्माया लकद मन अल्लाहु आलेल मूमिनीन इजबास फीह रसूला कि बेशख बेर ने इहसान किया है मूमिनों पर अल्ल्द आल्ला इहसान तो तो जता रहा है तो इहसान तो उच्छी नहमत पर होता है और नहमत भी वो नहमत कि जिस निमत को देते वक्त देने वाले को उसकी अहमियत मैसूस हो अगर आप किसी फकीर को 5-10-20 रुपे दे देंगे तो आप इहसान जड़ाएंगे क्योंकि पॉंच जड़ाएंगे आपके नजीद इसकी अहमियत नहीं है अगर आप किसी दिन किसी को देते हैं वो चीज कि जो आपके नदीक बड़ी मुहतम भी शान है तो आप उसको देते हैं कि भाई देखो मैंने आज तक किसी को नहीं दी तुम्हें दे रहा हूं मैं तो अर्भ वज़ालमी ने विए बेश्क बेखो ल अपनी अपने रसूल को मबरूस फर्मा दिया अब नतीजा क्या निकला कि रभ वज़ालमी ने कुरान में वो इन तउद्दू नियमत लगा लातौसूफ़ा कि अगर तुम मेरी नियमतों को शुमार करना जाओ तो तुम में ये ताकत ही नहीं है कि तुम मेरी नहमतों को शुमार कर सको इन तो इन उिani बे-बहा नहमती अता करने वारे रभ ने किसी नहमत पर ये नहीं को हाग मैंने इसान किया है तुम पर लेकिज़ जब हजूर सुल情 wondering को बेजा और ये नहमत हमीं अता फर्माई तो कुरान कहता है कि रबालामीन ने इष्सान प्यताया तो गोजा जब حضور ﷺ अल्लह की प्माम रहमतों अल्लह की प्माम नामतों नबुवत और रिसालत का Z टहरे तो इतनी बड़ी नामत के मिलने पर जिस दिन वो नामत इंसानियत को हासल होई अगर उस दिन एद मनाई जाए, खुशी का तहवार मनाया जाए, फरहत का तहवार मनाया जाए, तो ये कुरान और सुन्द की बुन्यादी रूख के मताबिक है आप से ये जाना चाहूँगा कि उस वक्त, जब आला तहला ने आप से लिए आप से लिए को इस दुन्या में मभूस फरमाया, उस वक्त के जो हलात थे, वो क्या हलात थे, जिन में आप से लिए एक बड़ी सादत करा दिया गया है मैं एज मिलाद النबी कि इस प्रोग्राम के हवाले से आपके जवाब के जिमन में, सवाल के जवाब के जिमन में एक नुक्ते की वजाहत करना चाहता हूं नबी इप्राओ सुललाओ और जिमन के हवाले से तीन मराहिल हैं एक मरहला आपकी त्खलीक का है, कि आपके आप तरमाया, आपकी भिलादत का है आप मां के पेड़ से दुनिया में कब जल्वागर हुए और तीसरा मरहला आपके मबूस होने का है जिसके बारे में आपने सुवाल किया है बेसत, विलादत, खिलकत अब हम आईए अहादीश से लेते हैं नभी पार स्वाबी ने सुवाल कि जिनका नाम हजद जाबिर है उनellow का या रसूलugen आपको कब पार्ड़प Star या जाबर इन बारे में काने से जाबिर में आपको पीदा इनल्लह कद खलका कबललश्या नुर नवीयक मीन नूर ही कि अल्लह तालह ने सारी काइनात को तखरी करने से पहले تیرے نبی کے نور کو بھی نور سے قیدہ فرما دیا تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خلقت ہے اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا مرحلہ ہے ولادت آپ کی حضرتِ بیبی آمِنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شکمِ اثَر سے ہوئی والدہ آپ کی دیبی آمِنہ ہیں اور والد آپ کے حضرتِ عبداللہ ہیں یہ ولادت ہے اور ہمارا جو آج کا नुक्ते मरकज है वो विलादत है और बेस्ट आपकी कब होई बेस्ट का माना होता है कि जब आपने एलान नबुवत फरमाया उसको हम बेस्ट कहते हैं किताब उस उन्नत के हवाले से वो आपने उस वक्त फरमाया कि जब आपकी अमर मुबारग चालिस साल थे चालिस सारी उमर में आपने बेस्ट फरमाई और अज़रत ईसा लिएस्ट की आमद के छेस्ट साल तकरीबन साड़े छेस्ट साल के बाद तकरीबन हज़ुद्स आपकी विलादत होई और तखलीक सौरी काहिनात से पहले हो आज हमने के विलादत कब होई उस वकट क्या हालाद है और बेस्ट के वक्ट क्या हालाद है विलादत और बेस्ट के दरमईन कुई زیادہ वक्त नहीं है चालिस साल का वक्त है तो कumenों के अंदर अगर कोई خوبियूं होती है ना उन को मिटते मिटते भी सदियें लगती हैं और कौमों के अंदर अगर कोई खराबी होती है उनको मिटे मिटे भी सदिये लगती है क्योंकि एक इनसान जब अपनी जिंदगी को सवारता है ना तो बरसा बरस उसको लग जाते है तो अपवाम में एक फर्तु नहीं होता ना वो तो अफराद का मजमूआ होता है इसलिए जो पोजिशन हजूर की विलादत के वक्त अरब की थी वो ही पोजिशन बेस्ट के वक्त थी वो क्या थी? कि शिर्क में मुबतला थी अल्ला के घर को 360 बुतों से सजाय हुआ था अल्ला के घर को 360 बुतों से उन्होंने मौला किया हुआ था जिन्दा बच्चियों को पैदा होती ही जिन्दा दरगोर कर देते थे काबाईल में तक्सीम थे सूद का करुबार आम था इन्तिकाम पे इन्तिकाम चलता था एक आदमी की टांक टने पर सैकों के वो सर काट देते थे अस्वियत बहुत जएदा थी फखर तकबर रहुनत बहुत जएदा था अपनी जुबान पर अपने कबीले पर अपने इलाके पर तफाखर यूनके अंदर बहुत जएदा था सियासी तोर पर वो मुन्तशिर कौम थी जर्या आमदन तीन मेलों के इलावा हज उम्रे के लावान को उन्दवार ने